हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे Post office की NSC Scheme के बारे में, यानी National Saving Certificate scheme के बारे में। और ये बहुत ही शानदार स्कीम है, Post office की एफडी से भी ज़्यादा ये रिटर्न देती है। तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि Post office की NSC Scheme में कितने रुपए इन्वेस्ट करने पर हमें कितने रुपए मिलेंगे। अगर हम इस Post office की एनएससी यानी National Saving Certificate में पचास हज़ार रुपये, एक लाख रुपए, दो लाख रुपए, पाँच लाख रुपए या दस लाख रुपए हम जमा करते हैं तो हमें इस स्कीम में पाँच साल के बाद कितने रुपए मिलेंगे, सारी चीज़ एक एक करके कैलकुलेट करेंगे। चलिए चलते हैं हमारे Post office की NSC Scheme के कैलकुलेटर पर। आइए सबसे पहले देखते हैं, अगर Post office की NSC Scheme में हम पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो हमें कितने रुपए मिलेंगे पाँच साल के बाद। जैसा कि आपको पता है NSC Scheme पाँच साल की स्कीम है और वो देखेंगे हम लेटेस्ट इंटरेस्ट रेट के हिसाब से कितने रुपए मिलेंगे। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करते हैं पचास हज़ार रुपये और जैसे ही हम सेलेक्ट करते हैं पचास हज़ार रुपये तो आप देख रहे हैं Post office की जो NSC Scheme है उसमें हमें टोटल ब्याज मिलेगा, वो मिलेगा उन्नीस हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये, उन्नीस हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये। और जो टोटल अमाउंट हमारी हो जाएगी पचास हज़ार की, वो हो जाएगी पाँच साल के बाद उनहत्तर हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये। और यहाँ पे केवीपी स्कीम है, तो ये डबल वाली स्कीम है Post office की, तो इसकी जो डबल करके हमारे पैसों को ये देगी लगभग दस साल में, वो देगी पचास हज़ार के एक लाख रुपये दस साल में। और NSC Scheme दे रही है हमें उन्नीस हज़ार रुपये का ब्याज और उनहत्तर हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये हमारे टोटल हो जाएंगे NSC Scheme में, अगर हम NSC Scheme में पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं। अगर हम Post office की NSC Scheme में पचास हज़ार की जगह एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो आइए देखते हैं हमें कितने रुपए मिलेंगे। यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं हम एक लाख। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको लोन की ज़रूरत है और आप बैंक के चक्कर नहीं काटना चाहते तो मैंने एक ऐप का लिंक दिया है, वो बहुत ही सिक्योर ऐप है। आपको लगभग पाँच मिनट में बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन के ईजिली लोन मिल जाएगा, तो आप उसको चेक कर सकते हैं। इसके अलावा एक ऐप का और लिंक दिया है, अगर आप घर बैठे पैसा कमाना चाहते हैं तो उस ऐप को डाउनलोड करके उसमें कुछ टास्क हैं या गेम्स हैं वो खेल के आप इजीली कमा सकते हो, या फिर किसी दोस्त को रेफर करोगे तो आपको लगभग हज़ार रुपये तक भी मिल सकते हैं। वो रूल्स हैं, आप पढ़ सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वो डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो, अगर हम Post office की NSC Scheme में एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो टोटल पाँच साल के बाद हमें ब्याज मिलेगा अड़तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये का, और हमारे एक लाख रुपए हो जाएंगे एक लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये। केवीपी का आपको पता ही है, एक लाख के दो लाख कर देगा हमारे लगभग दस साल में। आइए अब जानते हैं Post office की एनएससी यानी National Saving Certificate scheme में हम एक लाख की बजाय अगर दो लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो हमें कितने रुपए मिलेंगे। यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं दो लाख रुपए, और जैसे ही हम सिलेक्ट करते हैं दो लाख रुपए तो आप देख रहे हो कि Post office की NSC Scheme हमें दो लाख के ऊपर ब्याज देगी सत्तर हज़ार नौ सौ रुपये पूरे पाँच साल में, और हमारे दो लाख रुपए बढ़ के हो जाएंगे दो लाख सत्तर हज़ार नौ सौ रुपये। केवीपी हमारी शानदार स्कीम है ही, दो के चार कर दिए दस साल के आसपास। अब देखते हैं Post office की एनएससी यानी National Saving Certificate में अगर हम तीन लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो हमें कितने रुपए मिलेंगे। यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं तीन लाख रुपए, और जैसा कि आप देख रहे हो, अगर तीन लाख रुपए हम इसमें इन्वेस्ट करते हैं पोस्ट ऑफिस की एनएससी या national saving certificate में, तो हमें मिलता है लगभग एक लाख सोलह हज़ार आठ सौ पचास रुपये का ब्याज। और टोटल हमारे जो तीन लाख रुपए वो बढ़ के हो जाते हैं चार लाख सोलह हज़ार आठ सौ पचास रुपये। केवीपी स्कीम तीन का छः कर देती है। आइए अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की NSC national saving certificate में अगर हम पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो हमें कितने रुपए मिलेंगे। यहाँ से सेलेक्ट करते हैं पाँच लाख रुपए। तो जैसा कि आप देख रहे हो, अगर पोस्ट ऑफिस की NSC national saving certificate scheme में हम पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो हमें टोटल ब्याज मिलेगा पाँच साल में एक लाख चौरानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये और जो टोटल अमाउंट हमारी हो जाएगी वो हो जाएगी छः लाख चौरानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये। केवीपी स्कीम कर देगी डबल, पाँच लाख के दस लाख लगभग दस साल में। आइए अब जानते हैं पोस्ट ऑफिस की NSC Scheme में अगर हम पाँच लाख की बजाय दस लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो हमें कितने मिलेंगे। यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं दस लाख रुपए। और जैसा कि आप देख रहे हो टेबल पे, पोस्ट ऑफिस की NSC Scheme हमें दस लाख के ऊपर देगी तीन लाख नवासी हज़ार पाँच सौ रुपये का ब्याज पूरे पाँच साल में। और टोटल अमाउंट हमारी जो दस लाख बढ़ के हो जाएंगे हमारे तेरह लाख नवासी हज़ार पाँच सौ रुपये। केवीपी स्कीम कर देगी हमारे दस लाख को बीस लाख लगभग दस साल में। अगर आपको वीडियो थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो अपने दोस्तों और रिलेटिव के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।